नमस्कार मैं हूँ जूती चौरसिया और आप देख रहे हैं TV9 Digital चीन और ताइवान के बीच लंबे समय से जारी विवाद थमता नहीं दिख रहा है चीन ताइवान को किसी भी हालत में अपने देश के हिस्से के रूप में देखना चाहता है और ताइवान को अपना हिस्सा बनाने के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है इसे वीच शीन से बढ़ते खत्रों को देखते हुए ताइवान ने अपनी डिफेंस कैपिबिलिटेज बढ़ा दी है आपको बता दें कि ताइवान ने अपने एयर फोर्स में F-16 फाइटर जेट के सबसे अपग्रेड़िट वर्जन तैनात किये है ताइवान की प्रेसिडेंट साई इंग वेल ने गुरुवार को चियाई में वायू सेना अड़े पर 64 अपना झाल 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 उस पर चीन की क्या प्रतिक्रिया होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा बहराल हमारी इस वीडियो पर क्या है आपकी प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताएं बाकी देश और दुनिया से जुड़ी सभी खबरों के लिए देखते रहें TV9 Digital देश बनता है अपने नागरिकों से ऐसे नागरिक जो अधिकार के साथ कर्तव्य पर भी ध्यान दे जो सच्चाई का आदर करें लेकिन असत्य से लड़ना भी सीखें जो सिर्फ जानकार न बने बलकी जागरुक भी रहें इस काम में TV9 Digital है आपका मददकार लगातार ताकि आप भीड का हिस्सा न बने बलकी रह दिखाएं भीड को देखते रहें TV9 Digital